हलो चो तुस्वागत है आप सुभी का हमारे यूटूब चैनल प्रेमी सर और आपकी इस प्यारी सी कक्षा में मैं आपका प्रेमी सर कुछ बच्चे प्यार से मीनी गोगी सर के नाम से जानने लगें तो एक बार मैं आपको याद दिल्वा देता हूँ कि हम लोग पढ़ रहे हैं क्लास 10 की मैं अध्याय फोर जिसका नाम है दोई गास समिकर्ण इसको हमने वस अभी अभी स्टार्ट ही किया है आज इसका लेक्चे नमबर हम लोग सेकिंड करने वाले हैं ठीक है मैंने आप सभी करने वाले कमीशल को लेक्चे नमबर हर्श्ट में इस चेप्स हमें क्या के पढ़ना है सारी बւद्यादी वाले है् ठीक है बहुंस सारी मेंने ऐाक– लेक्चिर में बताईए जिसस्ति कि बच्चे ने मारा लेक्टर नमबर फर्स्ट नहीं देखा है तो प्लीज में उससे रिक्ष्ट कर रहा हूँ जो हमारा फर्स्ट लेक्टर जूरूर देख ले क्योंकि किसी भी चैप्टर को तयार करनेगा जो सबसे बिश्ट तरीका है जो कहना चाहिए जिब चैप्टर हमे क्या पढ़ना है कोन से प्रस्ट लेक्टर में पहले लेक्टर में ही मैं पूरे चैप्टर का शमराइज आपके जेम में डाल दिया था जिन बच्चों ने हमारा फर्स्ट लेक्टर देखा है इसको पता है तो फिर चलिए आज हम अपनी क्लास को स्टार्ट करवा देते हैं फिर भी एक पर थोड़ा सा कुईक रिवाइसन कर लेता है कि मैंने कल आप लोगों को क्या करवाया था ठीक है मैंने आपको बताया था कि इस चेप्टर में हम लोगों को चार प्रस्णावली पढ़नी है प्रस्णावली 4.1, 4.2, 4.3 और 4.4 यह हमें चार प्रस्णावली पढ़नी हैं जिसमें हमें सिर्फ 4.1 में तो हमें सिर्फ यह पहचानना था यह पहचानना था कि भाया दुईघात समी करण क्या होता है यह मैंने question number आपको one कल ही complete करवा दिया था ठीक है हम लोग question number one complete कर चुके था 4.1 का आज हम लोग करने वाले question number second question number आज हम लोग करेंगे question number second लोग कि most important है बहुत मजा आने वाला है ठीक है बस आप लोग जुड़े रहिए मजा ना आगया feel ना आगया तो मेरी गारंटी है ठीक है question number first कर लेता question number आज हम लोग second करने वाले और प्रसना वली दो चार उसमलब दो में हम लोग क्या पड़ेंगे कि जो भी हमारे दुईघात समी करण है दुईघात समी करण है वो कैसे solve करते हैं तो solve करने के हम लोग विधिया पड़ेंगे जिसमें हम लोग पड़ेंगे गुड़ंखंड विधी 4.3 में पड़ने वाले हम लोग उनवर्ग विधी सिरीधारचारी का सुत्र पड़ेंगे इसमें ठीक है और इसमें हम लोग मूल की प्रकरती पढ़ेंगे यह मैंने आपको कल बता दियता फिर विमने आपको सोट में यह सब बाते बता दी हैं ठीक है यह दिया मारा फर्ष्ट लेक्चर नहीं देखा है तो प्लीज रेक लिजी जाके मढ़ना मज़ा लिया है है और उससे पहले एक इंपोर्टेंट वाग अभी तक किसी वी बच्चे ने अभी तक किसी वी बच्चे आपको सिंगर रुपीज पर नहीं करना पड़ेगा ठीके और यह है हमारे इस्टाग्राम आप इसको जोईन कर लीजिए और देखिए हमारे धमकेदार वीडियो जो भी हमारे वीडियो के हाइलाइटिड ग्लिप्स होते सारे में इस्टाग्राम पर फैक देता हूं ठीक है आप लोग देख सकते हैं और जो भी डाउट हो बे जिजक पूछिया आप लोग डाउट को तो मैं बिल्कुल काट काट के बता हूं आप लोगों ठीक है और यह हमारे टेलिग्राम चैनल इसको इन फटाफ जोईन कर लो जो भी इंफोर्मेशन होती है न क्लास की वो सब मैं टेलिग्राम पर डाल जेता हूं ठीक है किसी दिन कुछ इसु कि कारण हमारी वो मेर्क डैती है तो उत में टेलिग्राम पर लगे अप लोगोगों को इन फोम हो जाते हैं और आप लोग उस दिन अपना पढ़ते रहते हैं ठीक है चलो फिर हम लोग स्टार्ट करता है कौश कुछ्च्य नमब्र सेकिंड को निसको इधर लिए विए क्वेस्ट का वाले वच्च्छ को अपनी में यहां से रिड कर देता हूं अप लोगों को अपनी बुक से रिड करना है यहां से रिड करता हूं ठीकिए दोनों साथ साथ में करें बहुत मारा जाने आला देखिए निली इस्तितियों को दुई घात समीकर्ण के रूप में निर्मपीत करना है सिर्फ हमें दुई घात समीकर्ण बनाकर छोड़ देना हमारा काम हो गया क्या समझें सिर्फ हमें जो भी हमें questions दे रखे हैं उसमें सिर्फ हमें दुई घात समीकर्ण बना देना है और छोड़ देना इस प्रस्णावली हम solve करना नहीं सीखेंगे इससे अगली प्रस्णावली में हम लोग सीखेंगे गुड़न खंड वीदी ठीक है चलिए फिर अब हम वो question number second का first part पढ़ते हैं एक आयताकार भूखंड का छेत्रफल 528 मीटर वर्ग है ठीक है छेत्रफल की लंबाई मीटरों में है ठीक है बाई चोड़ाई के दुगने से एक अधिक है हमें भूखंड की लंबाई और चोड़ाई ग्याद करने हैं भूखंड की लंबाई और चोड़ाई ज्याद करने हैं सुनो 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 क्या कह रही है एक भूखंड है भूखंड बोले तो भूखंड भू मतलब भू मतलब भूमी खंड मतलब कोई भी मतलब एरिया ठीक है भूखंड है ठीक है खाली स्थान पढ़ा है समझे लि इसका जो छेतरफल है वो 528 मीटर स्कॉयर है इसका छेतरफल इतना है अब क्या कह रहा है कि छेतरफल की लंबाई है यह वाली जो छेतरफल की लंबाई है वो चोड़ाई के दो गुलों से एक ज्यादा है वो चोड़ाई के दो गुलों से एक ज्यादा है तो हम लोग क्या कर लेते हैं न, most important इसका चितर है, पैने चितर आप लोग समझे लिए, हम लोग क्या करते हैं, इसकी चोड़ाई को हम लोगो ने x माल लिया, चोड़ाई को x माल लिया, अब क्या करा, लंबाई चोड़ाई के दो गुने से एक अधिक है, लंबाई चोड़ाई का है, x माल लिया, लंबाई x से 2 गुले. लंबाई x के 2 गुले से 1 अधिक है, 2 गुले मतलब की 2x, 2x और 1 जञधा है, मतलब प्लस हो जाएगा, तो जो चोड़ाई हमाई निकल के आगी, वो क्या आगी, 2x प्लस 1, जो लंबाई है, जो लंबाई है, वो चोड़ाई के दो गूले से एक जान है, इतना और वो इसको छोड़ाई के दो गूले से हम यहां लिख लेंगे माना हम तो मान लेते हैं महत्वाले भगवान से ओड़न मिला है माना आयतकार भूखंड की चौड़ाई को मान लेते हैं ना माना आयतकी चौड़ाई क्या मान लेते हैं ठीक है और और आयतकी आयतकी लंबाई कितनी हैं टू एक्स प्लस बन ठीक है चौड़ाई के दो गुने के चौड़ाई के दो गुने से एक जादा है लंबाी उसकी कया है, चर्वडाई के दोगुन से एक जाधा है, ठीक है. अब क्या होता है, शुरूद? अब आपको लोग को पता होगा कि आयत का छेत्रफल क्या होता है, बता हुआ है पट फट फट बताउफटु पटाउऔ बताओ भई फटाफट बताओ फटाफट बताओ मुझे मुझे आंतर चाहिए है ठीक है आंतर चाहिए मुझे बताओ मुझे आयत के छित बल क्या होता है तो आयत के छित बल क्या होता है आयत का आयत का छित बल क्या होता है भईया लंबाई गुड़े चोड़ा ही लंबाई गुड़े चौड़ाई होता है आयत क कचैटरब letting क्या होता है आयत कच्यों पैल चौड़ाई होता है चौड़ाई कितनी है नहीं लंबाई कितनी है मारी लंबाई तो यह है ना लंबाई कितनी है, 2X plus 1 है, चूडाई कितनी है, X है, ठीक है, 528 बरावर में इस X की मंटिप्लाइगा दो अंदर, क्या हो जाएगा, 2X स्क्वार प्लस X, ठीक है, अब इसको अंदर गुशा दो, इसको अंदर गुशा होगी तो क्या आजएगा, 2X स्क्वार प्लस X माइनस मे क्या वोला था कि क्या हमने रूप में कर दिया क्या क्या अरे हां सर कर दिया क्यूं कर दिया कियुंकि यहां पर दो है और चिस भी चर्रासी पर मैंने आपको जिस भी चर्रासी की अधिक्तम हाथ, बिल्कुल गोर से सुनना, जिस भी चर्रासी की अधिक्तम हाथ, बिल्कुल गोर से सुनना, जिस भी चर्रासी की अधिक्तम हाथ, बिल्कुल गोर से सुनना, जिस भी चर्रासी की अधिक्तम हाथ दो हो, जिस भी चर्रासी की अधिक्तम हा हाद दूई हो दूई और उसको बोलते हैं ठीके अगूल क्या बोलने किसी भी समी खरण में उसकी चयर रासी पर इसकी चयर रासी पर अधिक्तम घाथ दूई है तो कह देना वो द्रीघाथ समी दरण। आया समझ मैं? ठीक है, देखो. ये तो हमने क्या किया, ये मारा कुश्यन हो गया. हम लोगों को सिर्फ समी करण मनाके, हमें समी करण मनाके छोड़ देना था. सूल्ब करना है हना, अगली विदी में. कम करना है अगली वीदियं सोल हम लो करेंगी ठीक हम वीदिये हम लो करने वाले इसका फटा-फट स्किनसोट ले लोुग फिर रहा हम लोग चलते आगे whale श्किनसोट ले लो एक भार आप लो चालो ले लिया स्किल्सोट ठीक है आप हम लोग चलते हैं सेकेंड कोश्चन देख लेते हैं हगाँ सिताउ ओं धाटो देख लेते हैं ठीक है आप लोगों को बोर्ण एक्जाम मेंं दिख सकते हैं दो-थो मार्क्स हने ठीक है तो은 आप लोगों भूल ध्यान से पढ़ना पड़ेगा दिखान से पढ़ना पड़ेगा चालो लोग देखता हैं सैकंड कोश्चन सेकेंड गौश्यन सेकेंड गौश्यन काई आप अमनी बूग में रीड करिये दो क्रमागत धनात्मक पुढ Yanaku का गुडनफं वं 306 क्या बोला धियान से पढ़िये से दो है क्रमागत धनात्मक पुढ Yanaku का गुडनफं 306 हमें पुडांकों को ग्यात करना है हमें क्या करना है पुडांकों को ग्यात करना है वो हमारी क्या है ठीक है तो धनात्मक पुडांक क्या होते पहले तो यह समझ लीजिए दो क्रमागत दो क्रमागत धनात्मक पुडांक ठीक है कर्मागाइद दो धनात्मा किर्मागत कुनां रาย और टेनांत्वाट किर्मागत कर्मागत by त्ष्जार। कि पुड़ांग कि यह वो लखा है दो धनात्मक किरमागात करमागात मतलब जो लगाता है दो हमारे पास कोई भी सुलो बड़ा सोट में समझा हुआ ज्यादा लंबा खीच्या नहीं ले जाओगा ठीक है बिल्कुल मस्त तरीके से आपको समझा दो जो इसमें लिखा है मुझ और धनात्मक हैं धनात्मक क माने पास दो कोई धनात्मक हैं पूरांक दो को यह अन होन दर चाहिं को je मैं ने पास दो है कंआन लिए और व्यांफंट कि अब कुदा कैसे के लिए दो 4 5 6 किर्मागत मुझाब जो एक के बाद एक मुझे लगाता है दो के बाद तीन आता है देख लो चार के बाद पांच आता है तो यह क्रमागत है यह कैसे है क्रमागत धनात्मक पुरांक है ठीक है अब क्या किया मैं अब मैंने क्या किया एक को मैंने मान लिए सबूर्द एक्स एक मैं एक स्वान बता हूं इसको मैं इसे लिख सकता हूं उन सबुस्थ लिख सकता हूं तो अब हम लोग क्या माल लेंगे अब हम लोग क्या माल लेते हैं माना धनात्मा क्रमा माना ना धनात्मा क्रमा लेते हैं माल रसी मान सकते हैं आभी तो भुला थिए अब क्या बोला है dab क्या बोला है दो क्रमा देनात्मा को रखो गुड़ गुड़। 306 है चैलो हमें क्या दिया है इसने हमें दिया है जो हमारे धनात्मा किरमागत गुड़ांक है उनका गुड़नफल इसका और इसका गुड़नफल गुड़नफल कितना है 306 है यह बोला है जो इसको अमनों इसको अमनों इसकी अंदर मंटिपलाई इधर इधर मंटिपलाई तो एकस स्कुराइर प्लस एकस बराबर में 306 चीक है अब 306 को इधर ले आएगगे बेठ के समिंसर मैंने मं गरेगा एकस स्कुराइर क्लेस x म्माईनस के 306 बराबर में कुछ भी नहीं बराबर में 0 आग्या अंसर बन गई हीरो ऑगा अनसर बन गई हीरो थीख है बराबर में 0 है लो अब लॉट करें शोर्थ यही लोटने लोग चलते हैं अगला कोशन पर चलते हैं हम लोग यही कर दूंगा कोशन भीक ले लिया मेंने जो है रोहन की मा उससे 26 बर्स बड़ी है उनकी आयू बर्सों में का गुड़न फल अब से तीन बर्स परश्चिया तीन सो साथ हो जाएगी हमें रोहन की बर्तमान आयू ग्याद कर लिए यह बाला कोश्चन में आपको चेप्टर नमर थीरी में भर भर करवा हैं यह पता नहीं कितनी बार करवा हैं बहुत बार करवा चुका हैं ठीक हैं तो इसमें सबसे पहले हम लोगों को करेक्टर देखने तो किया है एक तो रोहन एक रोहन की मा है तो यहां लिखनो रोहन है और को ने रोहन की मा अब कोलम मना देने हमें यहां पर बर्तमान आयू बर्तमान आयू और क्या बर्तमान आयू ठीक है उनकी आयू का गुड़न फ़ल अब से तीन वस पश्चियात आयू तीन वर्स बाद ठीक है और क्या बोल रहा है तीन वर्स बाद कितनी हो जाएगे ना तीन वर्स बाद चालो अब क्या करना है पड़ता है मैं सुन लो यह टेबल मैंने आपको इस बताया था यह हमारा पीएस लोजिक पीएस लोजिक मैंने आपको बताया था यह है पीएस लोजिक ठीक है यह है पीएस लोजिक मैंने आपको बताया था बिल्कुल मजा वालाट रही कही है रोहन की वर्दमान आयू एक समान लो ठीक है अब क्या बोला सुनो रोहन की आयू में ग्याद करनी तो रोहन की आयू को म वड़िये लोहन की मा उससे 27 वर्ष वड़िये रुभन मतलब 10 मतलब एक मतलब से एक से 26 ज्यादा से 26 ज्यादा यानि कि 10 शब्बशु क्या है एक स्कूर्ष który एक स्कूर्स फ्लॉस इस हवला थीक है अब 23 वर्ष वाद 3 वर्स वाद क्या वोला है 3 वर्स पश्यात 300 पश्चात 360 हो जाएगी 300 वर्स पाद क्या हो जाएगा तो यह हमारी टेवल वन ले हमने छुटकी मुठकी सी अब उसने क्या दिया है देखो दिया है हमको कुछ अच्छी चीज बोला है उसने बोला है हमको ठीक है उनकी आयू का गुड़न फल अब से तीन वर स्पष्चा तीन सु साथ हो जाएगी उनकी आयू का गुड़न फल मतलब अब इसको क्या करेंगे उससे करना है इसकी करना है पूरे सबसे ठीक है फिर इसकी करना है इससे इससे चलो कर लेते हैं X square प्लस रुप जाओ भईया रुप जाओ रुप जाओ रुप जाओ सुनो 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 क्या करते हैं न हम लोग पहले इसको solve कर लेते हैं एक्स प्लस तीन ठीक है एक्स प्लस चब्विस तीन 29 आप करते हैं 307 अब इसको इससे इससे क्या हो जाएगा एक्स इस्वाइर प्लस 29 एक्स प्लस 3 एक्स प्लस 29 दूनी एठार नो टिया सत्ता इसके सांत आसिल लागा दो तीन मुरी छे दो, छे दो, आठ, चीक है, बराबर है 360, दखो यही तो है बई, यही तो है, आप क्या करेंगे, इनको हम लोग एट कर लेंगे, तो X स्क्वाइर प्लस, उननतिस तीन, बतिस एक्स, बतिस एक्स, प्लस, 87, इधर लियाएंगे, माइनस तीन सो साथ, बराबर के लटा दो है, 307 में से 87 घटाएंगे, 306 में से 87 घटाएंगे, 273 बचेंगे बराबरे में जीदो, हो गया question solved, ठीक है, चाहिए घटा के देख लो तो मैं बता देखाएंगे, सदासी, 10 में से 7 गए, कितने बचेंगे, 3, 7 में से 8 गए, 7 में से, नहीं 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 नह अच्छा, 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 यहाँ पर 5 बचें, 15 में से 8 गए, 5, 15 में से 8 गए, यहा, 7, ठीक है, और 2 का 2 आगे, 273, 273 बिल्कुस साही है, ठीक है, तो यह हमारा होगे question, तीसरा question, दूसरा question होगे, यह तीसरा question होगे, यह आईउ वाले आपको आगे भी यह भी ऐखi फटा-फट इसका skin insult लेंगे सभी बच्चे, फटा-फट इसका skin insult लेंगे, ठीक होगे, अब लोग देखता है fourth question, जो fourth question है, बहुत important question है, आप लोग फटा-फट देखेंगे इसको, जृच है, उसका एक बार skin инdsọrd देलो आप लोग, इसके इन्सोड ले लीज़े आप लेज़ बताऊ में लेज़े इसके इन्सोड चालो आप हम चलते हैं नेक्स्ट कोशिट बब ठीक है बहुत लाजवाब कोश्चन है वो देखते हैं क्या है ऐसे कोश्चन को आप लोगों की जान निकालेंगे निकालेंगे यह बताओ मुझे पका अभी देखते हैं इसकोश्चन वागोग क्या है इसमें ठीक है चालो फोर्थ कोश्चन देखो क्या है एक रे लगारी है क्या है एक रेल गाड़ी है 480 किलो मीटर की दूरी समान चाल से तैय कर लेती है 480 किलो मीटर हमें दूरी दे रखे है यदि इसकी चाल 8 किलो मीटर प्रती गंटा कम होती है यदि इसकी चाल 8 किलो मीटर प्रती गंटा कम होती है तो वे उसी दूरी को पे करने में 3 घंटे लेती है अधिक लेती है हमें रेल गाड़ी की चाल गयाद कर लिए है हमें रेल गाड़ी की चाल गयाद कर लिए हम माल लेगे माना इसको ध्यान से समझना इसको ध्यान से समझना रेल गाड़ी की चाल एक्स किलो मीटर पती गंटा है दोरी कितली दे रखी है 480 किलो मीटर दे रखी है जो भी ये रेल लगाड़ी वाले आपके सिलेवस में फोर्मूले है इसमें आपका फोर्मूला एक ये वाला जुरूर लगेगा चाल बरावर दोरी बटे समय वाला ठीक है तो हम लोग समय होता है दूरी बटे चाल दूरी बटे चाल यहां दूरी के दिने रखी है 480 बटे चाल के दिने रखी एक्स इतना बताव समय आगे यानि कि इतने घंटे लगेंगे चार्सोस्ती बटे एक्स घंटे लगेंगे यह तो हमारा पहला कंडिसन था यह समझे यह समझ लिजह आप देखो इसको मनद इतना कर लिया ठीक है इतना यह समय बिल्कुल प्याल से सुलना बहुत iMPORTENT यह बहुत important question है ठीक है अब हमको उसने क्या बोला है अब हमको उसने क्या बोला है अब हमको उसने क्या बोला है दूरी समान चाल से तेह करती है ठीक है यदि इसकी चाल यदि इसकी चाल 8 km प्रतिगंटा कम होती है यदि इसकी चाल हमने एक समान लिया है चाल को क्या माल लिया एगसमाल लिए है् यदि इसकी चाल आठ क्यलो मीटर प्रति गंटा कम होती है इनकी एकस में से 8 को गटा देंगे सुलों क्या हो कि यहान देखलो दिया है, क्या, क्या दिया है, यदि इसकी चाल, यदि चाल, क्या हो, इसकी आठ घंटे कम हो जाए, यदि इसकी चाल आठ घंटे कम हो जाए, तो हमारा इतना आ जाएगा, इतना आ जाएगा, पर हमें दूरी फिर कितनी दूरी कितनी दे रखिये, दूरी तो हमें 460 क्लो मिट दे रखी है तो क्या हुआ कि आप सुनोगे समान दूरी से सुनोग एक बढ़ फिर पढ़ो उसको एक रहेलगारी 403 km दूरी की दूरी समान चाल से समान چाल से समान चाल से ते कर दी उस चाल को हमने एक समान लिया है तो इसी दूरी को ते करने में तीन घंटे अधिक लेती है अब वो तीन घंटे अधिक ले रही है, मतलब पहले वाले समय से तीन घंटे जाधा ले रही है, पहले वाला समय ये रहा, अब उससे भी तीन घंटे जाधा ले रही है, समझ रहे हो, समय अब इस दूरी को तेह करने में, आठ घंटा उसने किलोमीटर चाल कम कर दिये, अब व हम डोको इस वाले समय से 3 घंटा जाधा ले रही है अब हम लोग इधर लिख लेते हैं पहले वाला समय क्या है हमा रहा या छारसो 880 वटे x प्लस 3 इससे मतलब जाधा ले लिए इससे जाधा ले लिए तो हमने ये लिख दिया है ठीक है अब सुनो अब फिर हम लगाता है समय का फॉर्मूला समय बरावर क्या होता है दूरी वटे दूरी वटे 4 थीक है दूरी वटे क्या होता है दूरी वटे चाल होता है हमारा हमारा चाल तो हमारा भी है अब दूरी, अब दूरी लिख लो, दूरी कितनी है, 480 है, और X को हमने क्या मा रखा है, 4 मा रखा है, तो X वराबर 480, बटे X प्लस 3, ये हमारी समी गड़ बन गई है, पर अभी पूरी तरीके से नहीं बनी है, कहां गड़ बनी है, यहाँ पर तो, चा, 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 X-8 होगा न, X-8, 8 गंटे कम जब 4 से चलती है, तो यहाँ पर X-8 आएगा, ठीक है, X-8 आगया है, X-8 आगया है, अच्छा, नहीं, कहीं गलती हो गई, यहाँ तो, X-8, 8, X दूरी बराबर, चाल, दूरी बटे, चाल बराबर में 4 सोचती उटे, एक अच्छा, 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 यह बात है, क्या, हमें यहाँ पर, यहां पर X यहीं वाला लेगा न यहीं वाला लेगे इस समय से पहले वाले समय से 3 जादा लेती है अब यहां पर हमें X-8 करना पड़ेगा यह वाला हम लोग X-8 घंटा जो चाल कम कर देती है इस दूरी को ते करने पर तो इतना समय लगता है इतना समय लगता है, जब बस वो 8 घंठे अपनी चाल को कम कर देती है, इस दूरी को तेगर नहीं, तो हमें टोटल इतना समय लगता है, पहले वाले समय से 3 जादा, ये इसका कहने का मतलब है, अब हम लोग क्या करते हैं, यहां से 480, नहीं, इसको उधर बेज देते हैं, इसक 480, माइनस 480, बटे में X, बटे में X-8, बराबर में 3, ठीक है, इतना होगे, आप क्या करते हैं, 480 को को मन ले लेते हैं, 1 बटे X-8, माइनस बन अपन X, बराबर में 3, कटा दो 3 निकम, 3 निकम, 3 छंग 18, जीटू, ठीक है, अब सुरो, अब सुरो, 160, एक बटे, X-8, माइनस के बन अपन X, बराबर में 1, बराबर में क्या आगया, 1 आगया, अब इसका हमें LCM लेगे, नीचे LCM ले लेगे, अब भिन्द को हम लोग इसको सोल्ट कर लेते हैं, इसको 160, बहुत ध्यान से सुलना, बहुत इंपोर्टेंट है, X, ठीक है, लेला है, चाला, X-8 और X, आब इसको क्या करेंगे, X आजएगे, इसर माइनस, X-8, बराबर में 1, ठीक है, 160, यह तो इससे इससे कट जाएगा यह, 160 को अंदर मंटिपलाई कर दो, तो कितना आ जाएगा, कितना आ जाएगा भाई, 0, 8, 48, 88 लगा, चार आठी का माट और चार बारा सो, असी माइनस के वोगी, बटे में X की अंदर मंटिपलाई कर दो, X-square-8X बराबर में 1, ठीक है, अब इसकी क्रोज मंटिपलाई कर दो, क्या हो जाएगा, X-square-8X बराबर में, माइनस के 1280, और X-square, X-square-8X प्लस के 1280, बराबर में 0, बराबर में 0, अच्छा, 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 चलता हूं, सुनो, साट प्लस यहाँ पर-प्लस का है क्या अच्छा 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 सुनो कि इसको प decision कर आरें कि यहाँ पर तो यह माइनस माइनस यहाँ पर भर थो लिए यहाँ का यह प्लस आ हो जाएगा तो नीचे यहां पर क्या आजएगा ओझा ओझे यह उपर प्लस का 8 बचेगा हमारे पास मारे पास प्लस का 8 बचेगा ठीक है तो हमारे पास यहाँ पर क्या आ जाएगा यहाँ प्लस है तो यहाँ माइनस का 1280 आ जाएगा यह हमारी आ गई है समीकरण यह आ गई है आ गई है आ गई है समीकरण गा समीं करणा ये हमारी सभी ना संधन हैं तो ये इतना लंबा कुष्चिन त् One जब लों इसकी बार बार प्रक्ष्चिस करेंगे जो तक आप लोग्स की बार इस दूरी को वो इतना गंटे में तय कर रहे हैं अब देवो यदी चाल वरावार यदी वो लैप यदी यदी जो हमारी चाल है उसमें से हम लोग 8 km प्रती घंटा चाल को कम कर दें जो हमारी समान चाल है उसको में एक समान दिया था अब उसमें से बोला है उस बस की 8 km प्रती घंटा कम कर दो तो मतलब एक समय एक कर दो ठीक है उसी दूरी को टे करने में आप समय कितना लगेगा पहले समय इतना लग रहा था आप समय कितना लगेगा अब बोला है जो पहले वाला समय है ना ये वा पर एक साय जाना पहले वाले समय है तो इससे तीन जादा लगेगा ठीक है तो दूरी बराबर क्या होता है चाल बराबर समय हमारा कितना लग रहा है इतना लग रहा है टोटल समय पहले वाले समय से तीन जादा लग रहा है ठीक है दूरी कितनी है चार सो सी और चाल अब कितनी हो गई है एक्स माइनस एट और पहले वाले समय से तीन ज्यादा अब क्या कि आप इसको हमने सोर्प कर लिया कोमन लिया इसको यहां से फटा फट करके इसको हमने दिगासनी करना बना दी है तो फाइनली आपकी यहां पर यहां पर 4.1 प्रसनावली कंपलीट हो गई कि किसी भी बच्चे को कुछ भी डाउट हो तो उससे कमेंट में करके पूस सकता है ठीक है कोई भी आपका डाउट हो कोई भी डाउट हो इन्हें सभी बच्चों की कमेंट पढ़ता हूं ठीक है आप लोग उससे इस्टाग्राम पर डाउट पूस सकते हैं जो भी डाउट हो आपको टेलीग्राम चैनल जरूर जोईन कर लिना, ठीक है, वहाँ को आपको information मिलती रहते हैं, जो भी doubt आप लोग टेलीग्राम पर भी पूस सकते हैं, तो चलते हैं फिर वच्चो, चलते हैं, अब आज की class को यही पर ही समाप्त करते हैं, ठीक है, ठीक है, ठीक है खूप आप सकते हैं, जो पिक लिए बटा आप पढ़ते रहिए, पढ़ते रहिए, खूप पढ़िए, जेही जे भारत